हेलो दोस्तों, welcome back to our channel. My name is Sonam Chauhan. तो आज की वीडियो में हम लेकर के आए हैं COMPARATIVE GOVERNMENT And POLITICS का एक और पेपर एनालिसिस, क्योंकि ये भेजा है हमें बलिया से हमारे एक सब्सक्राइबर ने। तो उसने हमें इंस्टा पर डीएम किया था, तो मैंने सोचा इस पर एक वीडियो बना लीजिए ताकि जिन बच्चों के एग्जाम देखो हो चुके हैं COMPARATIVE GOVERNMENT And POLITICS वाला BA 5th Semester का, उनके लिए तो ये वीडियो हो जाएगी एनालिसिस वाली, लेकिन जिनका नहीं हुआ है उनके लिए हो जाएगी इससे हेल्प। तो इसमें आप मैच करके देखना कि जो भी हमने, अ, इंपॉर्टेंट वीडियो या इंपॉर्टेंट जो भी टॉपिक वीडियोस के जरिए आप लोगों को बताए थे, उनमें देखना 90% इस पेपर से कितना ज़्यादा मैच करता है। तो यूनिवर्सिटी कोई सी भी हो, नॉर्थ से लेकर साउथ तक और ईस्ट से लेकर वेस्ट तक, जहाँ पर भी पॉलिटिकल साइंस के COMPARATIVE GOVERNMENT, GOVERNMENT And POLITICS के पेपर हो रहे हैं, वहाँ सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन आते हैं ना वो same to same as it is वही आ रहे हैं जो कि हमने आपको अपनी वीडियो में बताए थे। आप किसी भी सेमेस्टर में हैं और अगर आपके एग्ज़ाम हो चुके हैं तो आप हमें अपना पेपर इंस्टा पर डीएम कर सकते हैं ताकि हम एनालिसिस पर एक वीडियो बना सकें, ताकि आपका जो क्वेश्चन को लेकर के डाउट है कि सही हुआ है कि नहीं हुआ है या परफॉर्मेंस आपकी कैसी है, उससे आपको जो डाउट है वो आपके सारे क्लियर आउट हो जाएंगे और थोड़ा हमें भी मोटिवेट मिल जाएगा, हमें भी इंस-, इंस्पिरेशन अपने आप ही मिल जाएगी जो हमने इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको बताए हैं वो एज it is exam में पूछे जा रहे हैं। तो चलिए अब फटाफट से वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले भाई वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और सब्सक्राइब डेफिनेटली कर लेना, क्योंकि अभी आगे के जो भी लेक्चर्स हैं ना उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे, इसलिए बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि इमीडिएटली नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए अब पेपर देख लेते हैं।
तो यहाँ पे देखिए पॉलिटिकल साइंस का आपका COMPARATIVE GOVERNMENT And POLITICS, तो उसमें यूके, यूएसए, स्विट्जरलैंड, चाइना जैसी कंट्री को आपको इसमें स्टडी करना होता है। टोटल मैक्सिमम मार्क्स आप यहाँ पे देख सकते हो 75 यानी कि 75 है। जो टाइम है वो 3 घंटा है। और नोट्स आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कुल 5 प्रश्नों के उत्तर दीजिए। और प्रथम जो प्रश्न होंगे जो स्टार्टिंग के होंगे वो कंपलसरी, यानी कि स्टार्टिंग में जो आपके 5 क्वेश्चन आपको दिए होंगे वो कंपलसरी होंगे। वेरी जो शॉर्ट है वो 200 वर्ड में आपको इसको, इसका आंसर करना है और मैक्सिमम ऑफ 500 वर्ड्स इस वर्ड जो होते हैं वो यूज़ करेंगे लॉन्ग क्वेश्चन में, ठीक है। अब यहाँ पे पहला क्वेश्चन देख लीजिए, ये सारे के सारे आपको कंपलसरी है, मतलब ज-, अ, वैसे नॉर्मली हम MSU का पेपर पैटर्न भी इसी तरीके का होता है, उसमें 5 वेरी शॉर्ट होते हैं, ठीक है, वो करने होते हैं, फिर बाकी लॉन्ग क्वेश्चन होते हैं। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन देखिए कि, अ, तुलनात्मक राजनीति के अर्थ और प्रकृति पर टिप्पणी कीजिए, यानी कि देखो हमने इंपॉर्टेंट आपको बताया था कि भाई पहले चैप्टर से तो डेफिनेटली क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है, तो पहले चैप्टर को तो इग्नोर करना ही बेकार है, इग्नोर ही मत करो, ठीक है। तो कम-, अ, comment on the, uh, meaning and nature of comparative politics. अब इसका मतलब ये है कि भाई कंपैरेटिव पॉलिटिक्स को हम क्यों पढ़ते हैं, आपको एक्सप्लेन करना होता है, आप क्यों पढ़ते हैं, आप अपने वर्ड्स में भी इसको एक्सप्लेन कर, कर सकते हैं, लेकिन तभी जब आपकी कंसेप्चुअली चीज़ें क्लियर आउट होती हैं, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन देखिए, ब्रिटेन में संसद की सर्वोच्चता सुप्रीमेसी ऑफ ब्रिटिश पार्लियामेंट। तो ब्रिटेन में क्या होता है, पूरा का पूरा जो सिस्टम है वो पार्लियामेंट्री सिस्टम है। हालांकि वहाँ पे मोनार्की सिस्टम भी, यानी कि वहाँ पे राजा भी है, लेकिन एक्चुअल पावर जो होती है वो पीएम यानी कि पार्लियामेंट्री सिस्टम है। अब वो क्राउन होता है ना, उसकी जो पावर है वो वो ट्रांसफ़र कर दी है पार्लियामेंट्री सिस्टम में। तो संसद वहाँ पे बहुत ज़्यादा पावरफुल होती है भाई, रूल रेगुलेशन जो भी बनाने हैं ना ब्रिटेन में वो सब संसद बनाती है। तो संसद की सर्वोच्चता आपको बतानी है, तो इसी तरीके से डेफिनेटली आपने बता दी होगी, क्योंकि सारे के सारे देखो चीज़ें हमने क्लियर आउट कराई हुई हैं, थ्योरीज में एक्सप्लेनेशन हमने दी हुई है और उसके बाद वन शॉट वीडियो भी हमने प्रोवाइड कराई थी, ठीक है। तो डेफिनेटली मुझे नहीं लगता कि इसमें आपको कोई भी दिक्कत परेशानी आपने फेस की होगी। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन देखिए, संसदीय व अध्यक्षीय शासन प्रणाली में अंतर, यानी कि distinguish between the parliamentary and presidential form of government. तो इस वाले क्वेश्चन को आंसर आपने डेफिनेटली कर ही दिया होगा, क्योंकि संसदीय और अध्यक्षीय शासन का एक सिंपल सा डिफरेंस मैं आपको बताऊँ, बाकी आपने कंप्लीट कर ही दिया होगा इसका, ठीक है। कि भाई संसदीय में क्या होता है, वहाँ पर पूरी की पूरी जो पावर्स होती है वो पीएम के हाथ में होती है, वहाँ पे संसद रूल रेगुलेशन क्रिएट करती है। और अध्यक्षीय शासन में पूरी की पूरी पावर क्या होती है, वहाँ पर राष्ट्रपति के हाथों में होती है। अब पार्लियामेंट्री सिस्टम में क्या होता है, वहाँ पर जो पावर होती है वो ज़्यादातर डेलीगेट्स की जाती है, स्टेट वाइज या लोकल गवर्नमेंट तक वो डेलीगेट की जाती है अकॉर्डिंग अथॉरिटी, भाई वहाँ पे वर्क्स भी मतलब बांटे जाते हैं, ठीक है। तो भारत और ये जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है बेसिकली वो बड़े कंट्रियों के लिए के लिए काम में आता है, जैसे कि भारत है, ठीक है। और मतलब यहाँ पे मान सकते हो डेढ़ सौ करोड़ की जनसंख्या, एक सौ साठ करोड़ की जनसंख्या वाला कंट्री पार्लियामेंट्री सिस्टम को ही अप्लाई कर सकता है, क्योंकि वहाँ पर स्टेट वाइज और जो सेंटर वाइज है चीज़ें डिवाइड की जाती है ताकि ज़्यादा प्रेशर में ना आए, ठीक है। क्योंकि वहाँ पर देखिए एक व्यक्ति पूरे कंट्री को कवर नहीं कर सकता, और कंट्री अगर बड़ा है, भारत जैसा देश है, तो वहाँ पर सिर्फ एक सिंगल व्यक्ति या केवल एक ही प्रेसिडेंट वहाँ पर काम नहीं कर सकता, वहाँ पर बहुत लोगों की ज़रूरत पड़ती है। और वहीं पर अगर हम अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली की बात करें तो वो छोटे कंट्री में काम आता है। ये डिफरेंसेस मैं आपको क्लियर आउट कर रही हूँ, I hope you आपने बहुत अच्छे तरीके से इसको एक्सप्लेन भी कर दिया होगा एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि अमेरिका में राष्ट्रपति और कांग्रेस के मध्य संबंधों का वर्णन कीजिए, यानी कि describe the relation between president and Congress in America. तो अमेरिका में जो कांग्रेस है, सबसे पहले तो मैं ये कॉन्सेप्ट तो आपको वैसे भी क्लियर हो ही चुका होगा, मुझे अपनी तरफ से क्या ही एक्सप्लेन मुझे करना है। कांग्रेस वहाँ पर एक सदन है, जैसे हमारे यहाँ पर संसद है। अब इसके दो पिलर है अलग अलग, एक है आपका सीनेट और दूसरा है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, ठीक है। तो यहाँ पर आपने डेफिनेटली मतलब मुझे नहीं लगता कि आपको कोई भी कंफ्यूजन हुआ होगा, क्योंकि ये भी चैप्टर हमने कराया हुआ है और अमेरिका के राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में भी हमने पढ़ा है। आगे हम देखते हैं कि कितना ज़्यादा हम इससे रिलेट कर पाते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्विट्जरलैंड की बहुल कार्यपालिका यानी कि प्लूरल एग्जीक्यूटिव ऑफ स्विट्जरलैंड। तो सबसे पहले तो आपको स्विट्जरलैंड के बारे में मैंने देखो ये वाला टॉपिक आपको बता दिया था कि प्लूरल एग्जीक्यूटिव से रिलेटेड क्वेश्चन आता है, और वहाँ पर एक होता है एकल कार्य एकल कार्यपालिका, दूसरी होती है बहुल कार्यपालिका। तो भारत जैसी कंट्री या फिर अ, अमेरिका जैसी कंट्री और यूके जैसी कंट्री, तो ये कैसी कंट्री है, ये एकल बहुल कार्यपालिका को फॉलो करने वाली है, यानी कि ये सिंगल एग्जीक्यूटिव को फॉलो करने वाली है। वहीं अगर प्लूरल की बात करें, स्विट्जरलैंड की बात करें, तो भाई स्विट्जरलैंड में ना कोई पीएम है, ना सीएम है, ना वहाँ पे कोई राजा है, ना वहाँ पे कोई प्रेसिडेंट है, तो इस तरह की कोई व्यवस्था नहीं है। बल्कि वहाँ पे इसको देश को चलाने के लिए सेवन संघीय परिषद यानी कि सात सदस्य संघीय परिषद वहाँ पर क्रिएट की जाती है। और यही होता है कि वहाँ पर पावर किसी एक व्यक्ति के हाथों में ना हो करके इन सात सदस्यों में डिवाइड की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं। अब यहाँ पे यूनिट फर्स्ट में ये लॉन्ग क्वेश्चन आपके स्टार्ट होते हैं, जिसमें ब्रिटिश लोक सदन की कॉमन सभा के गठन और शक्तियों और कार्यों का वर्णन कीजिए, describe the organisation power and function of the British House of Common. तो यहाँ पे ब्रिटिश के बारे में ये मैंने इम्पोर्टेंट तभी बताया जब आपकी ये वाली यूनिट स्टार्ट हुई थी ना, ब्रिटिश वाले मैंने पढ़ानी स्टार्ट की थी, तभी मैंने बता दिया था कि हाउस ऑफ कॉमन की जो पावर्स है ना वो पूछी जाती है। जिस तरीके की इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में लोकसभा के बारे में पूछा जाता है, वैसे ही ब्रिटेन के कॉन्स्टिट्यूशन में हाउस ऑफ कॉमन के बारे में पूछा जाता है। ठीक है, तो कॉमन सभा की शक्तियाँ नॉर्मली तो सारी की सारी वही शक्तियाँ भाई, जुडिशरी पावर होगी, एग्जीक्यूटिव पावर होगी, लेजिस्लेटिव पावर हो गई, ठीक है, ये सारी नॉर्मल फाइनेंशियल पावर होगी। तो वहाँ पर जो लोकसभा, जो कॉमन सभा होती है वो हमारी लोकसभा की तरह ही होती है। तो इससे आप रिलेट करके जितना ज़्यादा आप अच्छे तरीके से पढ़ पाओगे उतना ही ज़्यादा आप अच्छे तरीके से इसको प्रेजेंट कर पाओगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, क्राउन और राजा के, राजा में क्या अंतर है, क्राउन की शक्तियों का आलोचनात्मक वर्णन कीजिए, यानी कि what is the difference between crown and king, critically explain the powers of crown. तो यहाँ पर देखो ऑप्शन में दिया हुआ है, ठीक है, कि या तो आप यूनिट फर्स्ट में ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन के बारे में लिखो, उसके फंक्शंस के बारे में लिखो, या फिर आपको क्राउन और राजा में क्या अंतर है ये वाला। और देखो दोनों ही क्वेश्चन मैंने आपको बताए हुए हैं, मतलब पूरा टोटली आपको पढ़ाया हुआ है दोनों क्वेश्चन में से। आपका तो मन भी कर रहा होगा ना कि दोनों को ही कर लें, लेकिन आपको ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पर, ठीक है। तो एक जो फर्स्ट यूनिट है इनमें से कोई सा एक आपको करना है, कोई सा भी करो, दोनों ही आपको बताए हुए थे, ठीक है। इसके बाद यूनिट सेकंड में भी इसी तरीके से देखो, हर यूनिट में ना ऑप्शन दिए हुए हैं, दो क्वेश्चन है, दोनों में से कोई सा एक आपको करना है। तो यूनिट सेकंड में इसमें यूएसए के बारे में पूछ लिया। यूएसए के बारे में क्या पूछा है कि संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति की शक्तियों का वर्णन कीजिए, explain the powers of president of United State of America. या फिर आप अमेरिका के जो सुप्रीम कोर्ट है ना उसका गठन कैसे होता है, उसकी पावर्स क्या क्या है, इसको एक्सप्लेन कीजिए। तो दोनों ही मैंने आपको इंपॉर्टेंट बताई हुई हैं, तो डेफिनेटली अगर दोनों ही आपके तैयार हैं तो आपका तो बस मतलब बल्ले ही बल्ले हो गई होगी पेपर को देख करके, इससे ज़्यादा तो क्या ही हो सकता है। दोनों का करने का मन कर रहा होगा, लेकिन टाइम की शॉर्टेज और आपको जो कंडीशन दी हुई है उसके आधार पर आपने एक ही किया होगा, ठीक है। भाई संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति की शक्तियों की बात करें, जो देखो मैंने एक शॉर्ट ट्रिक बताई थी पावर्स को याद करने की। पावर्स का मतलब क्या होता है, आपको पावर्स लिखनी है तो तीन चार पावर तो हर एक मतलब कोई भी क्वेश्चन उठा करके देखो उसमें तीन चार पावर तो बिल्कुल सिमिलैरिटीज होती है उनमें। एक होगी आपकी जुडिशरी पावर, एक एग्जीक्यूटिव है, लेजिस्लेटिव है, ठीक है।
ये और फाइनेंशियल पावर है। ये तीन चार ऐसी पावर्स है कि आप किसी भी, या तो राष्ट्रपति की पावर पूछे, राज्यपाल की पूछे, ठीक है, या किसी भी कंट्री से संयुक्त राज्य अमेरिका में राष्ट्रपति की शक्तियों की बात करें या फिर राजा की शक्तियों की बात करें, मतलब क्राउन की शक्तियों की बात करें, तो वहाँ पर आप इसे काम में ला सकते हैं। ये वो ट्रिक है कि जब पावर्स याद ना रहें और भाई हमें आंसर अपना कंप्लीट करना है, ठीक है। उसके बाद यूनिट थर्ड देखिए जिसमें स्विट्जरलैंड के बारे में पूछा हुआ है। तो पहला क्वेश्चन तो उन्होंने पूछा है कि स्विट्जरलैंड के संघीय सभा के गठन और शक्तियों एवं कार्यों की विवेचना कीजिए, यानी discuss the organisations, powers and function of the Swiss Federal Assembly. या फिर आप इसमें से आपको करना है कि स्विट्जरलैंड के संविधान की प्रमुख विशेषता कीजिए, यानी कि explain the main features of Swiss constitution. तो डेफिनेटली सबसे ज़्यादा जो स्टूडेंट है मेजोरिटी में ये दूसरे वाला क्वेश्चन आपने किया होगा जो सातवें नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें ऑप्शन आपको दिया हुआ है यूनिट थर्ड में कि भाई स्विट्जरलैंड का जो संविधान है उसकी क्या क्या विशेषता है। सबसे आसान क्वेश्चन होता है कि किसी भी कंट्री के ना संविधान आप देख लो कि भाई उसका संविधान किस तरीके से बना है, उसके फीचर्स कौन कौन से हैं। तो यहाँ पर मोस्टली मोस्टली फीचर्स तो मैं आपको मतलब थोड़ा हिंट में भी बता दूँ तो स्विट्जरलैंड एक बहुल कार्यपालिका वाला देश है, भाई जो संविधान है ना उसमें बहुल कार्यपालिका है, ठीक है। उसके साथ साथ ही वहाँ पर सात सदस्यीय जो परिषद है उसकी व्यवस्था है, ठीक, और प्रत्यक्ष लोकतंत्र। ये तो तीन चार ऐसी विशेषता मैं हमने अभी यहाँ पे बता दी, तो आप मैच कर सकते हो कि आपका कितना अच्छा गया होगा। अब नेक्स्ट यूनिट यहाँ पे देखिए जो लास्ट यूनिट, यूनिट नंबर फोर, जिसमें संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति की ब्रिटेन के प्रधानमंत्री से तुलना करनी। अब कंपैरेटिव वाला पेपर है तो कंपेयर तो ये पूछेगा ही, देखो एक्स्ट्रा मतलब ऐड कर दिया। अब आपने दोनों की पढ़ी हुई है, आपने अमेरिका के राष्ट्रपति का भी पढ़ा हुआ है और ब्रिटेन के प्रधानमंत्री का भी पढ़ा हुआ है, तो स्किल। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है ऑप्शन में कि ब्रिटिश संविधान की विशेषता लिखिए। तो मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट ने नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन किया होगा कि ब्रिटिश संविधान की विशेषता लिखिए, क्योंकि बहुत भाई यहाँ पे एटी परसेंट जो विशेषता है ना हमारे अपने कॉन्स्टिट्यूशन में बड़ी मैच करती है। रूल ऑफ लॉ हो गया, ठीक है, अलिखित संविधान हो गया, सबसे पुराना संविधान हो गया, और मतलब अलिखित में सबसे पुराना संविधान ब्रिटेन का संविधान माना जाता है, ठीक है, और एकल नागरिकता हो गई। तो इस तरह की बहुत सारी ऐसी चीज़ें, रूल ऑफ लॉ तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो कि हमने अपने खुद के कॉन्स्टिट्यूशन में लिया। तो ये था आपका COMPARATIVE GOVERNMENT And POLITICS वाला पेपर, आपने कितना ज़्यादा मैच किया होगा, और जिन बच्चों का एग्ज़ाम हो चुका है होप you उन्होंने भी बहुत बेस्ट अपनी परफॉर्मेंस इसमें दी होगी, जिनका नहीं हुआ है ये हेल्प के लिए उन्हें ये पेपर काम में आएगा, ठीक। शेयर कर दो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। सो मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ में नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।